अदिति बहुत खुश थी कि उसकी शादी एक ऐसे आदमी से हुई थी जो उसे हमेशा खुश रखता था। अदिति और रवि एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। अब उनका एक दूसरे के बिना रहना मुश्किल था। रात को जब रवि ऑफिस से घर आता तो अदिति हमेशा उसका दरवाजे पर खड़ी इंतजार करती मिलती थी। रवि भी अदिति को बहुत प्यार करता था। उनकी शादी को अब दो साल हो गए थे। उनकी एक प्यारी सी बेटी भी थी जिसे वो दोनों गुड़िया कहते थे। गुड़िया के आने से उनकी जिंदगी में और भी खुशियां आ गई थी। उनकी जिंदगी बहुत ही खुशियों से भरी थी, पर किस्मत को कुछ और ही मंजूर था। रवि रात को आठ बजे घर आ जाता था, लेकिन आज ग्यारह बज गए थे, लेकिन रवि अभी तक घर नहीं आया था। अदिति कभी दरवाजे से तो कभी छत से देखती, लेकिन रवि नजर नहीं आया। तभी फोन की घंटी बजती है। रवि का फोन होगा ये सोचकर वह खुश होती है और तुरंत दौड़कर हाँफते हुए फोन उठाती है। हेलो, अभी तक आए क्यों नहीं आप? आपको कॉल तो करना चाहिए था। कितनी देर हो गई है आज, मुझे कितनी घबराहट हो रही थी। तभी सामने से आवाज आती है, हेलो, मैं दीपक बात कर रहा हूँ, आप रवि के क्या लगते हैं? इतना सुनते ही अदिति के पैर कांपने लगे और वो बोली, मैं उनकी पत्नी। क्यों, रवि कहाँ है? दीपक ने उत्तर दिया, उनका एक्सीडेंट हो गया है। अदिति ने पूछा, कहाँ और कैसे, उनको चोट तो नहीं लगी ना? दीपक ने बताया, हम उनको अस्पताल ले गए हैं, आप जल्दी ही दिशा हॉस्पिटल आ जाइए। हाँ, मैं आ रही हूँ, लेकिन मेरे रवि को कुछ हुआ तो नहीं ना? नहीं, आप अभी अस्पताल आ जाइए। कुछ ही देर में अदिति दिशा अस्पताल पहुंच गई। रवि की मौत तो एक्सीडेंट के वक्त ही हो गई थी। बस डॉक्टर अदिति को बताना चाहते थे कि रवि अब इस दुनिया में नहीं रहा। डॉक्टर की बात खत्म होते ही अदिति जोर से चिल्लाई, नहीं, मेरे रवि को कुछ नहीं हो सकता। रवि, तुम मुझे छोड़ के नहीं जा सकते। पच्चीस साल की कम उम्र में ही अदिति विधवा हो गई थी। रवि की मौत के बाद उसका घर भी बिक जाता है। अदिति के पिता एक गरीब ड्राइवर थे, इसलिए वो उन पर बोझ नहीं बनना चाहती थी।
वो अब गुड़िया के साथ किराए के मकान में रहती थी। घर की और गुड़िया की जिम्मेदारी अब अदिति पर आ गई थी। रवि के गम में अदिति के तीन साल गुजर गए, लेकिन रवि का चेहरा अभी भी आंखों से हट नहीं रहा था। अदिति छोटे छोटे काम करके घर चला लेती थी, लेकिन वह अपनी पूरी जिंदगी ऐसे नहीं गुजार सकती थी। उसे गुड़िया का स्कूल में दाखिला भी लेना था, इसलिए वह नई नौकरी की तलाश में थी। उसने नौकरी के लिए अपने पिता से बात की। अदिति के पिता बहुत ही सरल व्यक्ति थे। उन्होंने कहा, हाँ बेटा, जैसे ही तुम्हारे लिए कोई काम मिलेगा तो मैं तुम्हें जरूर बताऊंगा। अदिति के पिता जिस बंगले में ड्राइवर की नौकरी करते थे, वहां उनके बॉस अपने बूढ़े माँ बाप के साथ रहते थे। उनका नाम आदित्य था। इतने बड़े बंगले में सिर्फ तीन ही लोग रहते थे, जिसकी वजह से पूरा बंगला सूना सूना लगता था। एक दिन आदित्य की मां की तबीयत अचानक बिगड़ गई। आदित्य ने अदिति के पिता को घर बुलाया। आदित्य की मां बुखार से पीड़ित थी। उनका इलाज तो हो गया, पर अब उनकी देखभाल के लिए आदित्य को एक सहारे की जरूरत थी। अब बिजनेस और माता पिता को एक साथ संभालना मुश्किल हो रहा था, क्योंकि अब माता पिता की उम्र ज्यादा होने के कारण वो कभी भी बीमार पड़ जाते थे। तभी अदिति के पिता अपनी बेटी के बारे में आदित्य को बताते हैं कि उसे एक नौकरी की जरूरत है। आदित्य अदिति के पिता को अपने घर और माता पिता की देखभाल करने का सुझाव देता है। अदिति के पिता ने यह बात अदिति के सामने रखी। अदिति तो वैसे ही काम की तलाश में थी, वो ये सुनकर खुश हो जाती है। दूसरे ही दिन अदिति बंगले पर जाती है, तब आदित्य उसे बताता है कि अब उसे यही रहना पड़ेगा उसके माता पिता की देखभाल के लिए, और इसके लिए उसे खाने पीने के साथ अच्छा पगार भी मिलेगा। ये सुनकर अदिति और भी खुश हो जाती है, क्योंकि अब उसे घर का भाड़ा भी नहीं लगेगा। वो तुरंत ही काम के लिए हाँ कह देती है। आदित्य अपने माता पिता से मिलाकर उनकी हर जरूरतों के बारे में अदिति को समझा देता है। घर का बाकी का हर काम उसके पिता समझा देते हैं। दूसरे ही दिन अदिति गुड़िया को लेकर बंगले पर आ जाती है। बंगले के एक छोटे से कमरे में वो अपना और गुड़िया का सारा सामान लगा देती है। बस उस दिन से अदिति बंगले को ऐसे सजा के रखती थी जैसे कोई अपना घर सजाता हो। घर की देखभाल के साथ साथ वो गुड़िया और आदित्य के माता पिता का भी अच्छे से ध्यान रखती थी। सिर्फ अदिति ही नहीं, बल्कि आदित्य भी गुड़िया का खूब ख्याल रखता था।
ऑफिस से लौटते ही वो गुड़िया के साथ समय बिताता था और उसके साथ खेलता भी था। इतना ही नहीं, उसका एक अच्छी स्कूल में दाखिला भी करवाया और उसकी पढ़ाई का सारा सामान भी लाके दिया। इस तरह गुड़िया की पढ़ाई भी शुरू हो गई। अब जिंदगी और भी अच्छे से बीतने लगी थी। अदिति और गुड़िया के आने से घर हरा भरा लग रहा था। ऐसे ही महीनों बीत गए। अब सबके चेहरे पर खुशी साफ दिखाई देती थी। गुड़िया का स्कूल में दाखिला हो गया था, इसलिए अदिति खुश थी। घर की और माता पिता की देखभाल अच्छे से हो रही थी, तो आदित्य भी खुश था। अदिति और गुड़िया के आने से आदित्य को खुश देखकर माता पिता भी खुश थे। माता पिता अदिति को अब बहू के रूप में देखने लगे थे, लेकिन अदिति को इस बारे में बताने से झिझक रहे थे। उन्होंने पहले आदित्य की राय लेना ठीक समझा। आदित्य भी इस शादी के लिए तैयार हो गया। अदिति जैसी समझदार जीवन साथी मिलना वो अपना भाग्य समझता था। आदित्य की हाँ के बाद उसके माता पिता ने अदिति के पिता से इस बारे में बात की। बेटी के जीवन में फिर से खुशियाँ आएंगी, ये सोचकर वो बहुत ही खुश हो गए। उन्होंने तुरंत ही अपनी बेटी से इस बारे में बात की, लेकिन अदिति ने शादी से साफ इनकार कर दिया। क्योंकि अदिति के घर का एक नियम था कि एक बार पति की मृत्यु हो जाने के बाद वह दोबारा शादी नहीं कर सकती थी। उसे पूरी उम्र अब विधवा बनकर ही रहना होगा। तभी आदित्य के माता पिता ने उसे समझाया कि उसके आगे पूरा जीवन पड़ा है और उसे गुड़िया के भविष्य के बारे में सोचने को कहा। कब तक अकेली गुड़िया को संभाल पाएगी? अदिति अब सोच में पड़ गई कि उसे क्या करना चाहिए। अदिति यह भी जानती थी कि आदित्य गुड़िया को बिल्कुल रवि जैसा ही प्यार करता था। आदित्य के माता पिता ने अदिति को अपने पास बिठाया और कहा कि सिर्फ तुम्हें ही नहीं, हमको भी तुम्हारी जरूरत है। अदिति, जब से तुम और गुड़िया इस घर में आई हो, ये घर खुशियों से भर गया है। तुम्हारे और गुड़िया के आने से हम और आदित्य पहले से ज्यादा खुश रहने लगे हैं। अब इसके आगे और कुछ बोलते अदिति ने सबकी खुशी में हामी भर दी। कुछ ही दिनों में अदिति की शादी आदित्य से हो जाती है। एक विधवा के रूप में कठिन परिस्थितियों में रहने वाली अदिति का जीवन बदल जाता है। आदित्य भी रवि की तरह अदिति और गुड़िया से प्यार करता है। आदित्य और अदिति की शादी को भी अब एक साल हो गया है।
अदिति आज फिर से आदित्य के साथ खुश थी। वह फिर से मुस्कुरा रही थी। रवि की आत्मा भी अब खुश होगी, क्योंकि रवि हमेशा अदिति का मुस्कुराता हुआ चेहरा देखना चाहता था। जय श्री राम। कमेंट करके जरूर बताएं कि आपको ये कहानी कैसी लगी। अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और हाँ, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। राधे राधे।